दोस्तों नमस्कार, आप सभी पशुपालन विभाग में काम करने वाले कर्मचारियों एवं सभी भाइयों का एक बार स्वागत और बहुत बहुत अभिनंदन है। चलिए दोस्तों, आज आपको दिखाते हैं कुछ कमेंट जो हमारे चैनल पर आए हैं और कुछ सवाल हमसे पूछे गए, तो हम कमेंट लेते हैं दोस्तों का और उनका जवाब भी देने का प्रयास करेंगे। तो देखिए सर, मेरा सबसे पहले सागर जी का है, इन्होंने लिखा सर मेरा स्वीकृत आ रहा है पर स्वीकृत पर देखिए, पर स्वीकृत है तो अब इसके बाद में जो है आप का जो है अभी जो है ट्रेनिंग होगा, उसके बाद में जो है आप जो है सेलेक्ट हो जाएंगे। और उसके बाद हर्षित कुमार जी का है, सर मैं हर्षित कुमार पालखीरी से, और मेरा कहना देखिए क्या है, मेरा कहना यह है कि वैक्सीनेटर, आगे कुछ लिखा ही नहीं है। उसके बाद हंड्रेड परसेंट सच कहा, नमन जय Hind, very nice sir, I am vaccinator of Araria Bihar, Rajkumar ji लिख रहे हैं। हरकेश नागरी और ब्रजेश कुमार ब्रजेश, इन्होंने कहा मान, माननीय मुख्यमंत्री जी के नाम संदेश, महोदय आपको अवगत कराना चाहता हूं कि उत्तर प्रदेश पशुपालन विभाग में राष्ट्रीय गोकुल मिशन के अंतर्गत कार्यरत निराश्रित वेतन विहीन पशु मित्रों एवं सहायकों को प्रशिक्षित मानदेय देने की कृपा करें ताकि उनका व उनके परिवार का भरण पोषण हो सके। और उसके बाद ब्रजेश जी ने लिखा कि मैं आपसे जानकारी लेना चाहता हूं सर जी की सुमैत्री वालों को भविष्य में सैलरी मिल सकती है कि नहीं, इस पर सरकार का क्या फोकस है, या नौकरी सच में वर्करों की हितैषी है या सरकार का जुमला है। तो दोस्तों, आप लोग तो इस विभाग में काम कर रहे हैं, आपको भी अच्छी खासी अभी तक जानकारी हो सकी, मतलब हो चुकी है, और सरकार के बारे में आप समझ सकते हैं कि खुले मंच से बात करना क्या हो सकता है, उसका अंजाम क्या हो सकता है। <laughs> लेकिन फिर भी मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि अभी तक जो देखने को मिला है वो इससे ये तो नहीं लग रहा है कि वैक्सीनेटर सहायकों को जो है परमानेंट किया जाएगा, ऐसा मेरा मानना है। और उसके बाद फिर एक और कमेंट है, सर मेरा कहना यह है कि वैक्सीनेटर की सैलरी कब तक मिलेगी, गवर्नमेंट क्या करना चाहती है, ये सच जानकारी मुझको चाहिए। तो दोस्तों, गवर्नमेंट में कोई मैं तो काम करता हूँ ना, मेरा काम तो रिपोर्टिंग का है और आप लोगों की आवाज़ को उठाना है। तो आप लोग जो पूछना चाहते हैं उन या फिर आप लोगों की जो समस्याएं होती हैं, अगर मुझे लगता है कि ये जेन्युइन समस्याएं हैं तो मैं अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों की आवाज़ों को उठाने की कोशिश करता हूँ। आप और ताकि और लोगों को पता चल सके और उससे जो है सभी का लाभ हो सके। दोस्तों और कमेंट लेंगे अगले वीडियो में, क्योंकि चलिए दो चार वीडियो में कमेंट और हैं, उनको भी पढ़ लेते हैं। बाकी बहुत सारे कमेंट दोस्तों क्या है, ऐसे ही आप प्ले हर प्लेटफॉर्म पर कमेंट करते रहिए दोस्तों। जो भी वैक्सीनेटर सहायकों की न्यूज़ देता हो वहाँ पर आप जाएं, अपनी समस्याओं को लिखें। अगर आप लिखेंगे लोगों तक ये बातें पहुँचेंगी और भी जो बड़े नेटवर्क हैं, प्रिंट मीडिया, सोशल मीडिया तक बातें पहुँचेंगी, तो ज़रूर इसका लाभ आप लोगों को मिलेगा। तो दोस्तों हमारी बातें आपको कैसी लगी ज़रूर बताएं। और एक यूज़र ने और लिखा है, देखिए चार मंथ पहले कि बाबा की सरकार ने में कुछ नहीं होगा। और उसके बाद एक और भारत सिंह ने लिखा, सरकार अभी तक सो रहा है। तो दोस्तों ऐसे बहुत सारे कमेंट हैं लोगों के, जो भी कमेंट आए थे मैंने पढ़ के आप लोगों को सुना दिया। और अब और आगे क्या प्रतिक्रिया है आप ज़रूर लिखें, और जैसे ही कोई बड़ी खबर आती है इस मैटर पर हम आप लोगों को फिर बताएंगे। तो वैक्सीनेटर सहायकों से इस वीडियो में इतनी ही मतलब इतनी ही जानकारी देना चाहेंगे दोस्तों। बाकी आप लोग खुद समझदार हैं, क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है, उस पर चाहे खुल के बोला जाए या फिर आप लोग खुद समझ जाइए। चलिए दोस्तों अगले वीडियो में मिलते हैं, धन्यवाद।